Once again, I Sumaiya Isa is in front of you. आज हम जो कविता पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Pehli Boond. इस कविता में कवि श्री Gopal Krishn Kaul ने वर्षा ऋतु की पहली बरसात का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। भीषण गर्मी के पश्चात वर्षा ऋतु आती है। आकाश में उमड़ते घुमड़ते बादल और उनमें रह रहकर चमकती बिजली आंखों और मन को सुख पहुंचाती है। ऐसा लगता है मानो बादल नगाड़े बजाकर धरती की तरुणाई को जगा रहे हैं। कवि ने आसमान को नीली आंखों के समान माना है और बादलों को उन नीली आंखों की काली पुतली के समान। बादलों ने वर्षा के रूप में आंसू बहाकर धरती की प्यास बुझाई है। बेजान सी सूखी धरती में नव जीवन का संचार हो गया है। धरती में दबे बीजों से कोपलें फटकर बाहर आ जाती हैं और मैदानों में हरी भरी घास झूमने लगती है। धरती का शस्य श्यामला बनने का स्वप्न फिर से पूरा होने वाला है। कवि ने प्रकृति का बहुत ही सुंदर चित्रण किया है। कविता की पंक्तियां अर्थ के साथ इस प्रकार हैं। वह पावस का प्रथम दिवस जब पहली बूंद धरा पर आई, अंकुर फूट पड़ा धरती से नव जीवन की ले अंगड़ाई। कवि ग्रीष्म ऋतु के जाने के बाद वर्षा ऋतु की पहले दिन होने वाली वर्षा से चारों ओर छाए आनंद के बारे में बता रहे हैं। वे कहते हैं कि बरसात की पहली बूंद जब धरती पर आई तो धरती के भीतर छिपे बीज में से अंकुर फूटकर धरती से बाहर निकल आया। वो नया जीवन पाकर अंगड़ाई लेकर जाग गया। धरती के सूखे अंधरों पर गिरी बूंद अमृत सी आकर, वसुंधरा की रोमावली सी हरी धूप पुलकी मुस्काई, पहली बूंद धरा पर आई। कवि कहना चाहते हैं कि धरती के सूखे होठों पर वर्षा की बूंद अमृत के समान गिरी। बरसात होने से बेजान धरती को जैसे जीवन मिल गया हो। धरती रूपी सुंदरी के रोमों की पंक्ति की तरह हरी कोमल घास प्रसन्नता से मुस्कुराने लगी। पहली बूंद कुछ इस तरह धरती पर आई। आसमान में उड़ता सागर, लगा बिजलियों के स्वर्णिम पर, बजा नगाड़े जगा रहे हैं, बादल धरती की तरुणाई, पहली बूंद धरा पर आई। कवि कहना चाहते हैं कि आकाश में जल से भरे बादलों में बिजली चमक रही है। ऐसा लगता है मानो समुद्र बिजलियों के सुनहरे पंख लगाकर आसमान में उड़ रहा है। बादलों की गरज सुनकर लगता है कि वे नगाड़े बजा बजाकर सोई हुई धरती को जगा रहे हैं। वाह, क्या शानदार वर्षा की पहली बूंद धरा पर आ पहुंची है। नीले नैनों सा ये अंबर, काली पुतली से ये जलधर, करुणा विगलित अश्रु बहाकर धरती की चिरप्यास बुझाई, बूढ़ी धरती शस्य श्यामला बनने को फिर से ललचाई, पहली बूंद धरा पर आई। कवि कहना चाहते हैं कि नीला आकाश नीली आंखों के समान है और काले बादल उन नीली आंखों की काली पुतली के समान।
धरती के कष्ट से द्रवित होकर मानो बादल आंसू बहाकर दया प्रकट कर रहा हो। वर्षा की बूंदें वही आंसू हैं जिनसे वे बहुत समय से प्यासी धरती की प्यास बुझा रहे हैं। सहानुभूति और प्रेम पाकर रूखी सूखी धरती के मन में फिर से हरा भरा होने की इच्छा जाग उठी है। ये सब धरती पर आई वर्षा की पहली बूंद का ही सुंदर परिणाम है। आज की क्लास बस इतनी ही। नेक्स्ट चैप्टर के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Have a nice day.